यह लीक कर रहा है यह फिल्टर के पास से देखो पूरा ओयली होई है अगारी में देखो यह बेल्ट भी खराब है कितने दिनों से एक साल से इसको बदलवाने को बोल रहे हैं तो यह ले लिया हमने ओयल फिल्टर यह ले लिया मैंने इंजन ओयल चार लीटर है हलो दोस्तों असलाम अलेकूं वेलकम बैक्ति मैं चैनल सावेश ब्लोग तो कैसे हैं आप लोग उमीद है आप लोग फिर से स्वागत है तो अभी सुबह के टाइम हो रहा है देज़ बस के अभी तक चेंज नहीं करवा तो लास्ट बार मैं चैंज करवा लेता हूं अब वह कितना दिन भी चले 5000 से उपर चल जाए या फिर 5000 से नीचे चल जाए लास्ट बार करवाना है तीन से चार मेना तब मुझे रहना है तो 5000 कहां चल पएगा तो वही लास्ट बार समझों फिल्टर चेंज करवाता ही नहीं है बस इंजनोल चेंज करवाएगा हो गया जाओ फिल्टर कितने तिन चार बार यह मैंने इंजनोल चेंज करवाया एक बार भी फिल्टर चेंज नहीं हुआ मेरे आये डेर साल हो गया, डेर साल में एक बार भी फिल्टर चेंज नहीं हुआ, तो आज करवाऊंगा मैं, तो चलो अभी मैं हस्पिटल ओली मेडम को छोड़ के, फिर उधरी से उधरी चला जाऊंगा, तो चलो मैं अब लोग को दिखाता हूं, तो देखो 5325 किलमीटर चल मैं पहुँच गया हूं इदर कफिल के घर के बाहर तो दस बस के 5725 में एट हो रहे हैं, मेडम को लाकर छोड़ दी है हमें इधर हस्पिटल में, चलो मैं बात कर लेता हूं कफिल से और जा रहा हूं है कफिल के दुकान पर, तो मैं इदर पहुँच गया, यह सनिया में, चल नहीं क्या प्रबलम है फिल्टर का प्राबलम इंजन वोल का प्राबलम है जेंज करवा के देख लेते हैं अगर उससे सही हो जाएगा तो ठीक है नहीं तो फिर बताएंगे कफील को कि व्याइबरेट करता है गाड़ी अगर तो आगे हमीं चलो अंदर 성 시 केके ले लेते हैं औलोग घ्रिक्नल he चलो विल्टर होगयाने लेकर चलते हैं इधर ही यहां पर मैंने ये कफिय क्या वाले लगके का गारीrey बनवाया वहीं पर चेंज करवाना है, अभी हमने बात पर लिया है, तो आगे हमें यही है वो, वर्कसाप यही पर चेंज होगा, अपना इंजन ओयल और फिल्टर, तो हो रहा है अपना चेंज, यह लीक कर रहा है, यह फिल्टर के पास से, देखो, पूरा ओयली ओयल है, इसलिए मैं तुमको क्यों दिखा रहा हूँ, तुमको नॉलेज रहे, इसको जो अब पहले बद लिकरा हूँ, गारी में देखो, यह बेल्ट भी खराब है, कितने दिनों से, एक साल से इसको बदलवाने को बोल रहे है, यह भी ने बदला, गारी एकदम पुरा मार चुकी है, बस ऐसे घिस-घिस के चला रहा हूँ, मैं कैसे भी, जितना सोचो जल्दी काम हो जाए, उतने ही लेट होता है, फिल्टर छोटा निकल गया, अब जाकर बदलवा के लेकर आना पड़ेगा, यह फिर से दूसरा फिल्टर लिया, मैं लेकर जा रहा हूँ, देखो भी यह लग है, जान पहचान है, बाकिया हमने ओडर दे दिया है, यह बेल्ट का, और वो एयर फिल्टर का है, कल परसो में आएगा, तो फिर यह ही पैकेज़ चेंज करवाना पड़ेगा, तो यह ट्रीब जीरो कर देते हैं, और क्या है, तो चलो चलते हैं, अपना हो गए सब, बाकी बेल्ट आएगा, और एयर फिल्टर आएगा, तो कफिल फोन करके बुलाएगा मुझे, तो आएगा, अपना चेंज करवा लेंगे, बाकी जीरो किलो मेटर कर लिया मैंने, तो पूरे दस किलो मेटर चलने के बाद मैं इधर पहुँच गया अपने रूम पे, यहां से सनयर दस किलो मेटर दूर है, तो चलो जल्दी से चलके अपना खाना गरम करके खाने की कोशिस करते हैं, जल्दी से गरम करके और खा लेते हैं, तो यह खाना निकाल लिया है मैंने, चलो दोस्तों, अभी मैं खाना खाने जा रहा हूँ, आप लोग भी आप खाने खाने बिश्मिला करो, तो एक बच के नौ मिनट हो रहा है, वह हस्पिटल वाली मैडम का खलास हो गया, वह अभी बुलाई है, तो चलो अभी मैं जा रहा हूँ, मैडम को ला कर छोड़ देटा हूं, मैं ताभी रूम से निकलने से पहले ही वह छोटी वाली मेडम का फोन आया था कि वो मेडम को लाके हस्पिटल से छोड़ने के बाद ये कफिल के घर से कुछ समाल लेना है फिर उसके घर पर पहुंचाना है तो चलो भी काम कर देंगे खाना मैंने खा लिया था खाना खाके अपना दस मिनट इनते जार किया तब ये फोन आया चलो सही है अलहम्दिल्ला सब टाइम से हो गया तो पहुंच गया मैं इदर हस्पिटल की तरह और समस्या और भी बढ़ गया है इंजन से आवा जा रहा एकदम जैसे और साट्स के ऊपर भगाओत एकदम खुब आवा जा रहा है इंजन से तो मुझे लग रहा है वही एर फिल्टर के वज़े से हो रहा है एर फिल्टर या फिर वह बेल्ट के वज़े से देखो कल पर समय चेंज हो तो देखते हैं क्या होता है दो तीन मैना और साइसे नहीं चल सकता था ये देखो ये आठ किलो मिटर है मेरे रूम से और ये हस्पिटल दस किलो पहले चला था बाकी आठ पॉइंट थिरी आठ किलो मिटर तो ये दो हीटर दिये हैं इसको बनवाना है ले जाके मार्केट में बाकी इदर ये समान दिए है ये पहुंचाना है छोटी वाली मेडम के घर पे चलो समान दे कर sh bize यहां सीद्य मार्केट जाऊंगा मैं और जोहीं हीटर मिला है यहीटर पनवाते हैं देखते हैं कब बनता है वो तो अभी आक मैं यह मैडम के घर के बाहर झादा हुआ था था, फोन किया मै, तो वो बोल दिया कि पहले यहां जाओ, डंकिंग में हुआ रहा पहले जब मेरे साथ कोलेज जाती थी तो यहां से कॉफी ओगरा लेती थी तो मेरे को दिलवाती थी देखो यह रहा डंकिंग तो विल कट वाल यह है मैंने चालीस रियल का विल बना बागी वह कॉफी बन रहा है अपना यह है डंकिंग तो मेडम यही खरिच के देती थी एक-एक पांच रियल के एक है एक-एक एकषो दस रुफ़े का तो यह और ले लिए मैंने बागी मेडम ने बैंक में पैसे ट्राफ़र कर दिया चालीस रिया चलो इसको पहुंचाते अपना तो मेडम को सारा समान दे दिया मैं अब मैं जा रहा हूं यहां से सीधे मार्केट में वो हीटर के बारे में पता कर लेते हैं देखो अभी बना के देंगे किसाम तक देंगे पता नहीं अभी जा कर पूछ लेते हैं देखो लेट भी हो रहा है दो बज गया कि भागदर करने में तो आदे रास्ते तक मैं इदर पहुंच गया था तो अब दुबारा फॉन की वो छोटी वाली मेडम की खुद्रे में जाकर फॉरावला लेकर आना है फॉरावला याद नहीं आ रहा है मैं को फॉरावला मैं ले जाकर कई वर दिया हूँ, चलो बहुंशं के पूचते हैं, क्या है फॉरॉला इक और छीज़ बोली, यह फॉन करके बोलना है पूचना पोरेगा तो यह इदर है सुपर मार्केट और खुद्रा चेख करते हैं फॉरॉला है कई नहीं मॉला वही इस्टाबरी को बोलते हैं अभी याद आ गया है मुझे तो देखो यह है फरावला इस्टाबरी इस्टाबरी को फरावला बोलते हैं यह लेना है तो एक यह मंगाई है नोटेला चोकलेट नोटेला और आठ रियल के सब हुआ फरावला और यह सब जिर जिर ओगरा तो चलो चलते हैं इसको पहुंचाने रोड के उस पार उदर है मेरे बगाए तो चलो इदर से चलते हैं तो पहुंच गया मैं इदर फिर से चलो यह दे देते हैं फिर निकलते हैं अपने रूम के लिए लिए लेंगे हीटर अब साम को जाएंगे बनवाने के लिए तो धाई बजरा दे दिया मैंने वो सारा समान चोटी वाली मेडम के घर पर बाकि अब मैं जा रहा हूं अपने रूम पर और साम को मगरिब में अपना यह जाएंगे हीटर बनवाने के लिए अभी वीडियो एडिटिंग करना है अभी नहीं हो पाएगा तो फिर लेट हो जाएगा तो अभी जरूरी है रूम पर जा रहा हूं मैं वीडियो एडिटिंग करके डाल के फिर जाओंगा मार्केट में बोलेगी कफिल के बाए फोन करके तो मैं बोलूंगा कि बंद है साम को खुलेगा है तो चलो चलते हैं रूम पे तो पहुंच गया हमें रूम पे और बाकी अपना ये हीतर गाड़ी में ही है तो भीलते दोलते आया है अभी इसको चलेंगे चार पांच बजे तक बनवाने के झालिया